नमस्कार साथियों, easy easy life YouTube channel पर मैं निशा आपका हार्दिक स्वागत करती हूँ। आज हम पढ़ने वाले हैं आरपीएससी सेकंड ग्रेड इंग्लिश के लिए जो हमारा टॉपिक है Twentieth century Indo English writers के बारे में, पोइट्स के बारे में, उसमें आज हम देखेंगे Mulk Raj Anand के बारे में। तो आइए शुरू करते हैं। Mulk Raj Anand, जिनका जन्म हुआ था 12 दिसंबर 1905 को, ये एक हिंदू क्षत्रिय फैमिली में पैदा हुए थे पेशावर में, जो प्रेजेंट पाकिस्तान का पार्ट है। देखिए, ये एक इंडो इंग्लिश राइटर हैं और ये जब पैदा हुए थे 1905 में, उस समय पर भारत जो है वो एक, एक ऐसा क्षेत्र था जिसमें ना कोई अलग से पाकिस्तान था, जिसमें ना कोई बांग्लादेश था, कोई ऐसा अस्तित्व नहीं था। तो ये नॉन पार्टीशन इंडिया, जिसका पेशावर एक पार्ट था, उसमें रहने वहाँ के रहने वाले थे और एक हिंदू क्षत्रिय परिवार में इनका जन्म हुआ था। और इनकी डेथ जो होती है वो 28 सितंबर 2004 को होती है, डाइड ऑफ न्यूमोनिया। देखिए, पीजीटी इंग्लिश में ये क्वेश्चन 2013 में पूछा जा चुका है कि Mulk Raj Anand की डेथ किससे होती है, तो वो न्यूमोनिया के कारण होती है, न्यूमोनिया बुखार होता है। फिर है फादर जो है इनके, ये लालचंद आनंद होते हैं। ये एक कॉपर स्मिथ, कॉपर स्मिथ यानी एक ठठेरा परिवार से संबंधित होते हैं, ठठेरा होते हैं बाय प्रोफेशन। और बाद में इसके जो फादर हैं Mulk Raj Anand के, ये वर्क करते हैं as a head clerk in British Indian Army. देखिए, जब वर्ल्ड वार होता है फर्स्ट, उस टाइम पे इनके फादर जो है ब्रिटिश इंडियन आर्मी को ज्वाइन करते हैं और एक हेड क्लर्क की पोस्ट पर काम करते हैं। ठीक है, तो पहले ये इनके जो फादर है वो कॉपर स्मिथ होते हैं और बाद में ये एक हेड क्लर्क बन जाते हैं। इनकी जो मदर है ये है ईश्वर कौर। फिर इनके बारे में देखिए, in 1920 Mulk Raj Anand joined Khalsa College. देखिए, इनकी लाइफ के बारे में बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो इनको एक बहुत प्रोमिनेंट राइटर बनाती हैं और इनकी जितनी भी जो क्रिएशंस आप पढ़ेंगे आगे, उन सब में इनके चाइल्डहुड से लेकर इनके आगे तक की जो लाइफ इंसिडेंट्स हैं उनका पूरा इम्पैक्ट इनकी क्रिएशंस पर दिखाई देता है। 1921 में Mulk Raj Anand जो है वो खालसा कॉलेज ज्वाइन करते हैं अमृतसर पंजाब में, और 1921 में ही ये इम्प्रिजन किए जाते हैं, इनको कैद होती है, जेल होती है। किस लिए होती है? क्योंकि ये पार्टी जो पार्ट लेते हैं, पार्टिसिपेट करते हैं किसमें, civil disobedience movement Mahatma Gandhi जो चला रहे होते हैं उनसे, उसमें इनको जेल होती है थोड़े वक्त के लिए। फिर भी एनी how ये 1924 में अपनी ग्रेजुएशन जो है वो बीए ऑनर्स जो है वो पंजाब यूनिवर्सिटी से कंप्लीट करते हैं। उसी दौरान इनके साथ क्या होता है कि ये एक लड़की है वो यास्मीन, जो कि सिस्टर इन लॉ होती है उनके फ्रेंड नूर मोहम्मद की जो भाभी हैं, उनसे इनको आ, प्यार हो जाता है।
सिस्टर इन लॉ है नूर मोहम्मद की, उनके साथ ये प्यार करने लग जाते हैं, लेकिन उस दौरान ये इतने सीरियस होते हैं अपने रिलेशनशिप के लिए कि ये यास्मीन के साथ कश्मीर भाग जाना चाहते हैं। लेकिन जैसे ही कश्मीर भागने का इनका जो प्लान है वो कैसे लीक आउट हो जाता है और जैसे ही यास्मीन के हस्बैंड को इस सारे इलोपमेंट के बारे में भागने की जो कोशिश है इन दोनों की उसके बारे में पता लगता है तो ये उसको रोक देते हैं और कुछ समय बाद पता लगता है कि यास्मीन की जो है वो मौत हो जाती है, वो सुसाइड कर लेती हैं या उनको मार डाला जाता है। इस घटना से ये काफ़ी ज़्यादा आहत होते हैं और बहुत ही इन एक, एक गहरा दुख जो है इनको लगता है उसकी डेथ से। एक और इंसिडेंट इनके साथ में आता है, खैर वो हम अभी आगे देखने वाले हैं। 1925 की बात करते हैं। 1925 में ये इंग्लैंड के लिए चले जाते, इंग्लैंड चले जाते हैं, लंदन में चले जाते हैं फॉर हायर स्टडीज़ और यहाँ पर under the guidance of professor Davis Hicks, Davis Hicks ये ज्वाइन करते हैं, फिलोसफी में पीएचडी करते हैं। 1925 में ये इंग्लैंड के लिए चले जाते हैं और 1925 29 में इनकी डिग्री जो है, जो पीएचडी है वो कंप्लीट हो जाती है और ये पीएचडी होल्डर बन जाते हैं। देखिए इनका जो इंग्लैंड में जो रहने का जो होता है प्रवास जो है जितने टाइम तक ये रहते हैं वहाँ पर एक ग्रुप ये ज्वाइन करते हैं, यानी एक ब्लूम्सबरी ग्रुप ज्वाइन करते हैं जिसमें Virginia Woolf, T S Eliot, E M Forster, D H Lawrence, George Oliver Orwell और ये सारा एक स्कॉलर ग्रुप है जिसमें Dylan Thomas, Henry Miller, base Bertrand Russell, ये ऐसे सारे प्रोमिनेंट राइटर जिनके बारे में हम इंग्लिश लिटरेचर में पढ़ते हैं, चाहे वो उनकी प्रोज हो, पोइट्री हो, उनके एसेज हो, उनके नॉवेल्स हो, उनके एक्ट प्लेज हो, है ना, प्लेज हो, ड्रामाज हो, इन सबको जो हम पढ़ते हैं इन प्रोमिनेंट राइटर्स को, Twentieth century राइटर हैं ये सब, ये सारे इनके टच में होते हैं Mulk Raj आनंद के जब ये अपनी पीएचडी वहाँ पर कर रहे होते हैं। और क्योंकि ये एक बहुत प्रोमिनेंट राइटर हैं, बहुत अच्छे लेखक हैं Mulk Raj आनंद खुद, तो ये वहाँ पर जब तक रहते हैं तो यहाँ ये एक अपने लेक्चर्स भी वहाँ के जो कॉलेजेस हैं, यूनिवर्सिटीज़ हैं, वहाँ पर जाते हैं देने के लिए अपनी पीएचडी के दौरान ही, क्योंकि ये इंडिया से बिलोंग करते थे और यहाँ का जो ज्ञान है या यहाँ का जो एक फिलॉसफी है ये उनको वहाँ पर दिखाते हैं, बताते हैं अपने लेक्चर्स के द्वारा, अपने थॉट्स के द्वारा। 1930 से 1940 का जो इनका लाइफ पीरियड है, ये एक्टिव मेंबर रहते हैं इंडियन स्ट्रगल मूवमेंट के। भारत में उस समय जो आंदोलन चलाए जा रहे थे महात्मा गांधी के द्वारा, तो ये उस समय पर काफ़ी एक्टिव मेंबर रहते हैं। हम हम आगे पढ़ेंगे कि महात्मा गांधी का इनके जीवन पर कितना गहरा प्रभाव पड़ता है। अब देखिए इन क्राइटेरियन, क्राइटेरियन क्या है? <coughs> सॉरी, क्राइटेरियन ये एक जर्नल है टी एस इलियट का, जिसमें मुल्क राज आनंद का जो कंटेंट है वो अक्सर पब्लिश हुआ करता था। ये अपने थॉट्स वहाँ पर उसमें इस जर्नल में इनके जो क्राइटेरियन है उसमें पब्लिश करवाया करते थे। मुल्क राज आनंद को हम as a socialist, essayist, novelist, professor, script writer, patriot, short story writer, founding father of Indian English novels भी इन्हें कहा जाता है। यानी इनकी पर्सनालिटी इतनी डाइवर्स है, इतने प्रोमिनेंट राइटर हैं, इतना अच्छा लिखते हैं कि इनसे बहुत ज़्यादा लोग प्रभावित होते हैं और इन्होंने अलग-अलग जेनर भी में भी काम किया है। अब देखिए इनकी लाइफ का एक और पीरियड जो है यहाँ पर शुरू होता है। यहाँ पर एक छोटा सा कन्फ्यूज़न था तो मैंने दोनों ही लिखे हैं, अगर आपको इसके बारे में कंफर्म पता हो तो मुझे ज़रूर बताइएगा। 1932 या 1936, कई बुक्स मैंने जो रेफरेंस में ली उसमें 1932 दिया हुआ है, जिसमें ये मैरिज करते हैं कैथलीन वैन गेल्डर से। ये एक बहुत एक एक्ट्रेस होती हैं, उनसे ये शादी करते हैं। कई कई जगह पर इनके बारे में 1936 दिया हुआ है। और जब ये इनसे शादी करते हैं तो उसके कुछ समय बाद इनकी बेटी होती है जिसका नाम ये रजनी रखते हैं। अब एक और हम बात करते हैं आनंद की क्रिएशंस के बारे में। अब हम बात करेंगे एक एक करके। मुल्क राज आनंद जब छोटे होते हैं तो एक बार इनकी जो कज़न है कौशल्या, उसकी डेथ हो जाती है, जो बहुत ही इनके करीब होती है, क्योंकि सात सात आठ साल की, नौ साल की एज में जब ये उसके साथ खेलते हैं, बातें करते हैं, तो बच्चों का एक ग्रुप है जिसमें ये बहुत अटैच होते हैं अपनी कज़न से और उसकी अचानक से डेथ हो जाती है, तो उसका भी शौक इनको बहुत लगता है। फिर जब ये बड़े होते हैं तब इनकी इनके परिवार में इनकी एक चाची होती हैं, इन इनकी भी अचानक से डेथ होती है। उसका रीज़न क्या होता है और ये क्यों उनके ऊपर अपना स्नेह दिखाते हैं, ये बहुत क्लोज होते हैं अपनी चाची के पास साथ। और आनंद का जो फर्स्ट प्रोज ऐसे है ये भी रिस्पॉन्ड करता है किस चीज़ को, सुसाइड ऑफ his aunt. जब इनकी चाची सुसाइड कर लेती हैं उसके बारे में इनका जो फर्स्ट प्रोज ऐसे है वो रिस्पॉन्ड करता है। अब इनकी चाची सुसाइड क्यों करती हैं? क्योंकि because of sharing meal with a Muslim woman, क्योंकि मुल्क राज आनंद की जो चाची हैं वो एक मुस्लिम महिला के साथ बैठकर खाना खाती हैं, एक साथ खाना शेयर करती हैं, जिसकी वजह से उनकी चाची को बहुत कुछ बाद में सुनने को मिलता है या बहुत उलाने ताने या कुछ कुछ झगड़ा कुछ होता है ऐसा इंसिडेंट जिसकी वजह से वो सुसाइड कमिट कर लेती हैं, जिसकी मौत का गहरा आघात आनंद के ऊपर भी पड़ता है, मुल्क राज आनंद के ऊपर भी पड़ता है। इसी तरह से देखिए 1952 में ये अवार्ड किए जाते हैं international peace prize for world peace. ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार एग्जाम में पूछा भी गया है। He was awarded with the international peace prize for world peace. इसी के साथ साथ हम इनके बारे में आगे देखते हैं। He worked as the president of Lalit Kala Akademi and as the founder editor of Reputed reputed art journal Marg, देखिए एक मार्ग नाम की जो पत्रिका है, जो जर्नल है, इसके भी ये फाउंडर एडिटर माने जाते हैं। 1946 में ये न मार्ग जो है वो पब्लिश होना शुरू हुआ था और उसके साथ साथ ये ललित कला अकादमी के प्रेसिडेंट भी रहे हैं। ये बहुत इंपॉर्टेंट है। 1967 में इनको पद्म भूषण अवार्ड दिया गया था। 1971 में ही got Sahitya Akademi award for his novel Morning Face. Morning Face जो है ये इनका लिटिल बिट ऑटोबायोग्राफिकल टच वाला ही नॉवल है, जिसके लिए इन्हें साहित्य अकादमी अवार्ड भी दिया गया था। फिर उसके बाद एक और चीज़ आती है इनके बारे में, 1950 में ही married Shirin Wajifdar, a Persian classical dancer. देखिए पर्सनल लाइफ में भी जो Mulk Raj Anand है वो काफ़ी एक ऐसी शख्सियत के धनी रहे हैं कि ये किसी ना किसी से धीरे धीरे जुड़ते रहे हैं। अट्रैक्शन ऑफ वुमेन है वो इनको अट्रैक्ट करता रहा है, क्योंकि फेलियर भी मिला है लाइफ में इनको। जैसे इनकी जो जिस यास्मिन नाम की लड़की से जब ये अपनी ग्रेजुएशन के टाइम पे प्यार करते थे उसकी डेथ हो जाती है। फिर उसके बाद में ये कैथ कैथलीन से शादी करते हैं तो इनकी शादी कुछ समय तक समय के बाद में ब्रेक हो जाती है, उससे ये डाइवोर्स ले लेते हैं। फिर उसके बाद इनकी लाइफ में एक और लड़की आती है आयरिन नेम की, लेकिन उस टाइम पे एज अ पब्लिशर राइटर या as a poet he was not so successful, और इसलिए जो आयरिन है वो भी किसी और से शादी कर लेती हैं, तो इनको फिर वो एक लव फेलियर मिल जाता है जो इनको काफ़ी रिग्रेट करता है, दुख पहुंचाता है। उसके बाद में फिर ये एक लेडी के टच में आते हैं जो उससे शादी नहीं कर पाती है। फिर लास्ट में ये शीरीन वाजिबदार से शादी करते हैं जो पर्सियन क्लासिकल डांसर होती हैं। अब हम बात करते हैं इनकी कुछ इंपॉर्टेंट क्रिएशंस के बारे में और जिनका हम डिटेल लिटिल ब्रीफ समराइजेशन आपको जरूर प्रोवाइड करवाएंगे सेकंड पार्ट में। अब हम बात करते हैं इनके इंपॉर्टेंट वर्क्स की। Curries and the other Indian dishes, ये इनका 1932 में आया हुआ वर्क है। उसके बाद में आया इनका अनटचेबल 1935 में, जो पब्लिश किया था विश आर्ट, यानी कि ब्रिटेन का एक पब्लिकेशन हाउस था विश आर्ट, जिन्होंने इसको पब्लिश किया था 1 मई 1935 को पब्लिश किया था अनटचेबल। ये इनका सबसे प्रमुख या सबसे इम्पॉर्टेंट जो वर्क है वो माना जाता है, जिसमें जो एक जो स्टोरी है वो बाखा नाम के बच्चे की है कि कैसे वो अपनी लाइफ में इन चीज़ों को फेस करता है, अनटचेबिलिटी को। और यहाँ पे एक और चीज़ मैं आपको बता दूँ, महात्मा गांधी जब ये Mulk Raj Anand जब इंडिया रिटर्न करते हैं नाइनटीन थर्टीज़ के टाइम पे, तब ये सीधा Mulk Mulk Raj Anand जो है वो महात्मा गांधी जी के संपर्क में आते हैं। उनके जो साबरमती आश्रम है वहाँ पर लगभग तीन महीने वहाँ पर रहते हैं। और अनटचेबल का जो जो मैन्यूस्क्रिप्ट है, जो जो इनकी मेन जो कॉपी है, जो मूल प्रति है, वो ये <coughs> महात्मा गांधी को दिखाते हैं। महात्मा गांधी जी उसको पूरा पढ़ते हैं और इनको कहते हैं कि आप अभी इसकी जो लैंग्वेज है उसको थोड़ा इजी करने की कोशिश करें। अनटचेबल को जो सबसे पहले महात्मा गांधी जब पढ़ते हैं तो वो कहते हैं कि आपकी जो कहानी है वो बहुत अच्छी है। बाखा नाम के बच्चे की जो छुआछूत की कहानी आप बता रहे हो वो बहुत अच्छी है, लेकिन आपने इसमें जो वोकेबलरी यूज़ की है, जो वर्ड्स यूज़ किए हैं, जो जो चीज़ें यूज़ की हैं वो बहुत टफ है, जो आम लोगों की पहुँच से बाहर हो सकती हैं, जिसको वो समझ नहीं पाएंगे, तो आप इसको थोड़ा सा ईजी करें। तो इसलिए Mulk Raj Anand उसको वापस से पढ़ते हैं, वापस से उसको थोड़ा और उसमें चेंजेस करते हैं, लेकिन कहानी वही है, शब्दों के जो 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 समझ है उसको थोड़ा ईजी कर दिया गया है। उसके बाद इसको पब्लिश करवाया जाता है 1935 में और फर्स्ट मई 1935 को विश आर्ट पब्लिकेशन हाउस के द्वारा इसे पब्लिश किया जाता है। उसके बाद में आता है इनका द कुली 1936 में, two leaves and a bird 1937 में, फिर आता है इनका the village 1939 में, फिर है अक्रॉस द ब्लैक वाटर, ये आता है इनका 1940 के टाइम पे, फिर है the sword and the sickle, sword and the sickle आता है 1942 में, फिर है the barbers trade union and other stories, ये 1944 में आता है, the tractor and the corn और गॉडेस एंड अदर स्टोरीज 1944 में, द बिग हार्ट 1945 में, इंडियन फेरी टेल्स रीटोल्ड 1946 में, <clears throat> seven summers ये 1950 में फिफ्टी वन में आता है। <coughs> इसके बाद में है the private life of an Indian prince, ये भी इनका 1953 में आता है, the old woman and the cow 1960 में, द रोड 1961 में, Lajwanti and the other stories 1966 में, lament on the road of sorry lament on the death of master of arts 1967 में, मॉर्निंग फेस 1968 में आता है, जिसके लिए इन्हें साहित्य अकादमी अवार्ड भी दिया जाता है। फिर है कन्वर्सेशन ब्लूम्स ब्लूम्सबरी, ये इनका 1981 में आता है। अभी हमने पढ़ा था ब्लूम्सबरी ग्रुप क्या था, जिसमें इनके जो prominent friend and writer and poets थे, ये सब इनके टच में आते हैं, जिसमें पिकासो जो राइटर नहीं है, एक बहुत बड़े पेंटर हैं, स्पेनिश पेंटर हैं, वो भी इनके <clears throat> काफ़ी अच्छे।
संपर्क में होते हैं। फिर है नाइन मूड्स ऑफ भारत 1998 में आया। फिर है पावर एंड पीटी 2001 में आया। अब एक इंपॉर्टेंट बात और कर लेते हैं ट्रायोलॉजी के बारे में। ये बहुत बार क्वेश्चन पूछा जाता है Mulk Raj Anand की ट्रायोलॉजी क्या चीज़ है। Mulk Raj Anand की जो ट्रायोलॉजी है ये है the village 1939, across the black sea 1940, the sword and the sickle 1942। देखिए ये क्या चीज़ है, it was about a rebellious adolescent and his experience in the world war second. World war second के टाइम पे ये एक ऐसी ट्रायोलॉजी लेकर आते हैं, थ्री सेक्शन जो है ये बुक्स के, जिसमें एक प्रोटैगनिस्ट दिखाया जाता है और उसकी लाइफ के इंसिडेंट्स को दिखाया गया है कि कैसे <clears throat> village का रहने वाला एक आम सा लड़का कैसे अपनी लाइफ की चीज़ों को फेस करता है, जो जातिगत व्यवस्थाएँ हैं, जो अनटचेबिलिटी है या जो प्रोमिनेंट फेलियर्स दिखाई देते हैं सोसाइटी के, वो सारे इसमें नज़र आते हैं। फिर कैसे उसको वहाँ से निकाल दिया जाता है वो दिखाया गया है। फिर कैसे वो अपने आप को एक आर्मी मैन के तौर पर इस्टेब्लिश करता है और कैसे फिर वो वापस एक फार्मिंग के तौर पर काम करने लग जाता है, वो सारी चीज़ों को थ्री बुक्स में दिखाया गया है जो इनकी ट्रायोलॉजी के नाम से काफ़ी फेमस है। तो आज के लिए इतना ही, जल्द ही मिलते हैं इसके सेकंड पार्ट के साथ में। इनके छोटे-छोटे जो समराइजेशन हमने बनाए हैं वो आपके सामने लेके आएंगे, क्योंकि डिटेल पूछा नहीं जाता ज़्यादा, लेकिन कैरेक्टर्स के नेम और उनकी जो ब्रीफ समरी है वो हमें पता होनी चाहिए इनकी क्रिएशन की, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्रिएशंस की। और मैं आपके लिए पी वाई क्यूज़ भी लेके आऊँगी तो आपको पता लगेगा कि वास्तव में आरपीएससी ने कितनी बार इनके बारे में क्वेश्चंस पूछे हैं। तो अभी के लिए इतना ही, धन्यवाद।